एल्लो इब्रिवन वेलकाम टो माय चैनल गवर्मेंट जाब विजन आज हम इस वीडियो में लखलो मेट्रो रेल कार्पोरेशन टिम्टेड के बारे में बात करेंगे जिसमें एक स्वासी पोस्ट है तो जो बहुत ही अच्छी वेक NCI उसके बारे में आपको बताएंगे अग आपका इस चैनल गवर्मेंट जाब विजन पर तहदिल से स्वागत है आए इसके बारे में हम डेटेल में आपको बाते करते हैं बताते हैं जो आपका अलमार्सी में वेकैंसी निकली है इसका नोटिफिकेशन आ चुका है तिट मैं आपको इनोटिफिकेशन डिस्क्रिप् न॓ंबर को आया है जो आनलाइन अप्लिकेशन स्टाट स्टार्टिंग डिट हे वह आपका चीज्ड जल्दी को Sebla TAG जन्वरी 2013 को हो जाएगा 13 जन्वरी 2020 को आपका एक्जाम से टेंट इसका डेट रखा गया है हो सकता है देट उपर निचे आगे पिछे हो सकता है तो आप हम इसके गॉर्डिंग ही चलेंगे 13 जन्वरी के गारडिंग आपको टेहरी करना चाहिए अप देखती हैं पोस्ट जो 183 पोस्ट निकले हैं उसमें किसक Pride की लिएे प्रक्राइबिंट हो रही है तो आप देख सकते हैं इसमें आपको दो अथिक्यारिक पोस्ट द्याएगे एक नॉन- उतकी बाद का अपके सिर्द सवीड-देशन मैनेजर इसकोर दियाया है इसमें आपका यह सार्राइन मैनेजर भर पोस्ट है इसमें अलगर ब्रांचेज के लिए दिया गया इस्ति कंवैह व्यकौनिकेशन और हैं मैनें असिस्टेन मेंजर के पोस्ट है अब इसकी जो एज लिमिट है आपका एज लिमिट होना चीए 21 से 28 एज एज डिलेक्सेशन है जो अवल्ली यूपी की जो दो मिशायल के स्टुटेंट है उनके लिए अब इसको पिलेगा उनको और आपका जो इलिजबिल्टी है बीटे कि या बी में आपको 60 परसेंट अप्टेंट होना चाहिए और यसी यस्टी के लिए 50 परसेंट होना चाहिए यह सारे पोस्ट के लिए लिज़ल होता है आप इसको अगर आपको क्लियर नहीं हुआ है तो आ लिंक आप वहां से नोट कर सकते है जो आपका लिए पोस्ट लिए वेकनसी अच्छी है पेमेंट आप देख सकते हैं पेमेंट काफी अच्छा है तक जाएगा यह काफी अची परसेंट उसके लिए 33 से सपाट होगा 67,300 तक जाएगा इसमें भी जुनियर एंजिनियर पोस् जो सिविल के लिए है निकला है 58 और एक्टिकल के लिए 40 और सिगनल अटेकल टेली कम्टिकेशन के लिए 17 पॉस्ट है आपका एज लिमिट सेम है और आपके पास जो अपके पास त्री यर की डिपलोमा होना चाहिए या आप विटेक किये हैं तो भी अलेजबल है आप इसको देखते हैं तो प्रफी पेवेंट आपको अगर आप जन्रल कर अब इसी है तो आपको पानस अब देना पड़ेगा अगर आप यह सी एस्ट के टेगरी हैं तो आपको 236 रुपे देने पड़ेंगे विट यह स्थी ठीक है आपको यहां देख सकते हैं अगर आप जन्रल अगर अन्रीजब हैं तो आपको 236 रुपे देना होड़ेगा अब कैसे अपलाई करेंगे और क्या आपका पैटर्न होगा क्या पूछा जाएगा कैसे पेपर कंड़िट कराया जाएंगे उसके बारे में आपको बता देता हूँ हाँ कि यह आपका जो पाकिस क्लिए क्लिया क्लियर ना हो तो आप यह आप सर जाकर आप से चख कर सकते हैं आपका यह बैली इस इस रिलिक्स अदिया हुआ है आपका जो सीविटी होगा मैं उसको बता देता हूं रिटेन टेस्ट आपका रिटेन टेस्ट होगा जो 140 कृष्टन होंगे इसके लिए सारे सारे पोस्ट के लिए जिसमें आपको दिया जाएगा दो आवर्स टाइम दिया जाएगा यहां पर निगेटी मार्किंग वन भाई थर्ड की होगी और इसमें क्या क्या पुछा जाएगा उसके बारे मता देते हैं आपको आपकी आपकी पेपर में इंग्लीज किस लेंग्वेज आएगी जन्रल आवेजन होगा और लॉजिकल एप्टिट्यूट मतलब रिजनिंग होगी और एप्टिट्यूट होगा और आपका जिस फिल्ट से बिलॉंग करते और आपका जो एक्जाम है अभी हमारा नॉम्बर इंडोने वाला है देसंबर और आपके पास वन हाफ मन बचा हुए तयारी करने के लिए काफी अच्छी वेकंसी अगर आप अच्छे से मेहनत करेंगे तो आपको जरूर बहुत ही अच्छी अपरचुन्टी है किसी के अपलाई करिए और अपने तैयारी बुस्ट करिए आपको मेरे तरफ से all the best अगर आपने अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो आप मेरे चैनल को जरू सब्सक्राइब करिए क्योंकि मैं इस चैनल के मांदम से जो भी नए लेटेस्ट गवर्मेंट जॉब न झाल के लुन मेरे ठद्दियस्ट चैनल को सब्सक्राइब प्झेजघ्स टार ओी जुन से